फ्रेंड्स नमस्ते, मैं हूं Pushpa pushpa real vlog channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स। और आज हम जा रहे हैं होली की सफाई करने। हाँ बेबी भी है, बेबी मैं, बेबी के पाप। आज हमने घर खाली कर ही दिया। कई दिन से सोच रही थी मैं आज करूँगी कल करूँगी, तो फाइनली आज मंगलवार का दिन है और हमने अपना घर खाली कर दिया है। कुछ हो गया है, कुछ बाकी रह रहा है, ये देखिए। तो अब हम जा रहे हैं, कर्टन खोलेंगे, सबसे पहले पर्दे हटाएंगे। सफाई शुरू हो गई, त्यौहार आ गया है, यानी कि साफ सफाई का काम शुरू।
यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं अब अपने बेड के जितने भी एक्स्ट्रा चीज़ें सारी हटाऊंगी। बेडशीट मैंने दो दिन पहले ही चेंज की थी, तो यही बेडशीट मैं फिर से दोबारा सफाई करने के बाद बिछा दूंगी, क्योंकि अभी इतनी गंदी नहीं हुई है ये। कल करूँगी मैं चेंज या परसों। तो ये सारी चीज़ें मैं हटा दूँगी। तो पहले मेरे दिमाग में है कि मैं यहाँ कूलर पे रख दूँ, फिर मैंने सोचा नहीं डस्ट बहुत होगी, तो फिर मैंने आगे वाले रूम में रख कर आई हूँ सारी चीज़ें, बेडशीट वगैरह, तकिए तुकिए सब इकट्ठे करके, कंबल वगैरह सब मैं आगे वाले रूम में जो बेड है सिंगल उस पर रख कर मैंने ढक दिया है ताकि वो गंदा ना हो। और यहाँ मैं बेड के सिरहाने को भी इस तरीके से ढक दूँगी ताकि मैं जब जाले निकालूँ तो जो धूल वगैरह मिट्टी वगैरह गिरे तो वो इस पर ना पड़े, डस्ट ना हो, ख़राब हो जाएगा नहीं तो ये ज़्यादा साफ़ करना पड़ जाएगा मुझे, तो इसलिए मैंने ढाका है इसे। और ये गद्दे भी मैं बाहर डालने वाली थी, लेकिन मौसम थोड़ा सा ख़राब था तो इसलिए मैंने बाहर नहीं डाले, तो इन गद्दों को भी मैं नहीं छेड़ूंगी, मैं इन्हें इसी पे अच्छे से ढाँक दूँगी। ये देखिए, तो सिरहाना मैंने एक चदरे से ढाँक दिया था और गद्दे ना चटाई से एक और एक पर्दा था मेरे पास, उससे मैंने इसको ढाँक दिया था ताकि गद्दे गंदे ना हो, धूल मिट्टी ना पड़े इन पे जब हम सफाई करें, जाल जूल निकालें। तो ये काम करने के बाद ये देखिए मेरे हस्बैंड जो है पर्दा निकाल रहे हैं। ये खिड़की ना बहुत ऊंचाई में है, बड़ी भी है और ऊंची भी है, तो मुझसे इस पे इसके पर्दे निकलते भी नहीं और टंगते भी नहीं है। तो ये काम हस्बैंड जी कर रहे हैं मेरे, पर्दे निकाल रहे हैं इस साइड के। और यहाँ देखिए पर्दे उन्होंने निकाल दिए हैं और अब मैं उन्हें बेबी को दे दूँगी कि वो बेबी को खिलाएंगे। और अब मैं सारे पर्दों को ले जाकर पहले सरफ के पानी में अच्छे से डीप करूँगी ताकि वो फूल जाएँ। पहले पर्दों के अंदर का जो, यहाँ देखिए मैं पर्दों को ना आगे वाले बेड पे लेकर बैठ गई हूँ। इसके जो रिंग होते हैं ना, सारे रिंग मैं निकाल दूँगी। और इन रिंग को भी मैंने अलग से धोकर सुखाया था। काफ़ी गंदे हो जाते हैं क्योंकि छः महीने में एक बार ही खुल पाते हैं, बार बार तो नहीं खुलते हैं, धुलते हैं, क्योंकि काफ़ी लंबा काम फैलड़ा हो जाता है। तो मैंने होली में, दिवाली में धोए थे पर्दे, उसके बाद मैं अब धो रही हूँ। तो मैंने वो निकाल कर और उन्हें अच्छे से मैंने सबके पानी में भिगो दिया है। और अब मैं सबसे पहले पीछे आंगन को साफ़ कर रही हूँ ताकि मुझे जैसे जैसे टाइम मिलता जाएगा वैसे वैसे मैं चीज़ों को धो धो कर बाहर डालती जाऊँगी आंगन में।
तो फिर बाद में मैं झाड़ती तो धूल उड़ती, इसलिए मैं सबसे पहले पीछे का आँगन झाड़ रही हूँ।
आप देख रहे हो ना, पूरा मैंने ऊपर से क्लीन यहाँ से पूरी मैंने घुमाकर ऊपर से पूरी जाल देखिए साफ़ कर दिया है। किचन बहुत छोटा है मेरा, मैं खुद ही सेल्फ पे खड़ी होकर कर लेती हूँ। तो ऊपर की क्लीनिंग सारी हो चुकी है और जो ये देख रहे हो ना आप कबाड़, इसके ऊपर भी मैंने सफ़ाई अच्छे से कर दी है और पेपर बिछा दिए हैं और जो ख़राब पेपर थे वो मैं हटा दी हूँ और साफ़ पेपर मैंने बिछा दिए हैं इस पर तो किचन की सफ़ाई मेरी हो गई है और कबाड़ तो मेरे साफ़ सुथरे ही रहते हैं सामान अंदर का, क्योंकि ये बंद है ना, इस वजह से अंदर का सामान पूरा साफ़ सुथरा है। बस ऊपर ऊपर की सफ़ाई मुझे करनी थी जो कि मैंने कर ली। अब रह रहा है नीचे का, तो नीचे की मैं फटाफट से झाड़ू लगा के और किचन कर दूँगी बंद, ताकि किचन गंदा ना हो। जब पोछा लगाना होगा तब पोछा लगा दूँगी और किचन हो जाएगा मेरा बंद, नहीं तो सारा धूल डस्ट इधर ही आएगा। वगैरह जो उतारना था मुझे मैं उतार चुकी हूँ। पेपर ऊपर भी मैंने बदल दिए। ये कबाड़ में सारा बाहर कर दूँगी और डोर में कर दूँगी बंद, ताकि किचन गंदी ना हो। जब पोछा लगाना होगा तो पोछा लगा लूँगी।
यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैंने किचन की सफ़ाई कर कर और किचन में बंद कर कर आ चुकी हूँ कमरे में। तो मैं सबसे पहले पीछे वाले कमरे को ही जाल निकाल कर और क्लीन करूँगी, इसे डस्ट कर डस्टिंग करूँगी। पहले मैं इस तरह झाड़ू से पूरी दीवारों को अच्छे से झाड़ दूँगी और उसके बाद फिर मैं डस्टिंग कर कर फिर इसकी मैं झाड़ू लगाऊँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट ये काम मैं कर लेती हूँ। और ये फ़ोटो वगैरह भी मैंने नहीं छेड़ी थी हमारी, क्योंकि फिर इन्हें टांगना मुश्किल हो जाता बहुत। इन्हें मैंने बाद में कॉटन के कपड़े से साफ़ कर दिया था। तो इनकी साइड साइड से बस मैंने जहाँ जहाँ मुझे जाले दिख रहे थे बस मैंने झाड़ू से निकाल दिए थे। तो चलिए फ्रेंड्स, आप वीडियो एंजॉय कीजिए, मैं फटाफट डस्टिंग वाला और जाले वाला काम कंप्लीट कर लेती हूँ। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मेरे पीछे वाले कमरे की जाल जो है वो मैं निकाल चुकी हूँ और उसके बाद फिर मैंने ये कपड़े धोए थे, क्योंकि कपड़े धोना ज़रूरी थे, बेबी के कपड़े थे ये, और इसमें कुछ मेरे भी हैं और एक एक जोड़ हस्बैंड के, एक जोड़ मेरे हैं और तीन से चार जोड़ बेबी के हैं। तो ये धोना बहुत ज़रूरी थे, तो मैं वो काम छोड़कर फिर मैं यहाँ कपड़े धोकर ले आई हूँ डालने के लिए। और आज मौसम भी थोड़ा वैसे ही हो रहा है, बादल धूप नहीं है, बादल हो रखे हैं, तो मैंने इसलिए इसलिए पहले धो दिए ताकि ये ये सूखते रहेंगे। मेरा घर का काम अंदर का है वो तो होता ही रहेगा। तो यहाँ मैं फटाफट इन कपड़ों को डाल दूँगी।
यहाँ मैं कपड़े डालने के बाद फिर आ गई हूँ कमरे में ही। तो यहाँ मैं जो भी मैंने ढाका था बेड वगैरह सब ये सारे हटाऊँगी मैं। तो ये सारे हटा दूँगी मैं और ये टाइम लगेगा तो धो लूँगी, नहीं टाइम लगेगा तो फिर बाद में कल धो लूँगी मैं। तो इनको मैं हटाऊँगी, झाड़ झाड़ कर इनको भी मैं फ़ोल्ड कर कर रखती जाऊँगी ताकि फैलाड़ा ना रहे काम का। और ये देखिए सब हटा दूँगी मैं और हटाने के बाद मैं डस्टिंग करूँगी और डस्टिंग के बाद फिर मैं झाड़ू लगाऊँगी। उसके बाद मैं लगा दूँगी पोछा। तो जो पीछे वाला कमरा है वो मेरा हो जाएगा साफ़ सुथरा कंप्लीट। यहाँ अब ना मैं पीछे वाले कमरे की मैंने झाड़ू लगा ली है, उसका कचरा आगे वाले कमरे में साइड में कर दिया मैंने और अब मैं ये आगे वाले कमरे की जाल निकाल रही हूँ। अब मैं इस इस कमरे की भी अच्छे से फटाफट से सारी जाल निकाल दूँगी और फिर मैं इस कमरे की भी झाड़ू लगा लूँगी। तो मेरे जाल वाल, झाड़ू, जाल निकालना और झाड़ू लगाना ये दोनों काम मेरा साथ के साथ ही चल रहा है। पहले मैंने पीछे वाले कमरे की जाल निकाली, फिर उसकी झाड़ू लगाई मैंने और अब मैं आगे वाले कमरे की जाल निकाल रही हूँ, फिर मैं आगे वाले कमरे की भी झाड़ू लगाऊँगी। तो इस तरीके से दो काम एक साथ चल रहे हैं मेरे, फटाफट हो जाएँगे। और अभी <coughs> इसके बाद मैं लगा दूँगी पोछा, झाड़ू हो जाएगा और डस्टिंग डस्टिंग करूँगी। डस्टिंग भी हो गई है मेरी पीछे वाले कमरे की। और ये देखिए, अब मैं यहाँ पर आगे के कमरे की जाल निकाल कर और झाड़ू लगाकर अब मैं आ गई हूँ पोछा लगाने। तो पोछा मैं डिटॉल का लगाने वाली हूँ, डिटॉल का पानी का पोछा लगाऊँगी मैं यहाँ पर ही। तो यहाँ सबसे पहले मैं बालकनी में गई हूँ क्योंकि बालकनी में वाइपर नहीं जाता है, घूम नहीं पाता है अच्छे से, तो मैं हाथ से ही लगा के लाती हूँ। तो फटाफट मैं बालकनी में पोछा हाथ से लगाऊँगी, देन मैं उसके बाद दोनों कमरों में फटाफट से वाइपर से लगा लूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स, फटाफट मैं पोछा लगा के कंप्लीट करती हूँ अपना काम।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ मेरा ना झाड़ू, पोछा, डस्टिंग सारा काम हो चुका है। पीछे आँगन में से मैं घर में एंट्री कर रही हूँ, आगे वाला रूम। देखिए, साफ़ सफ़ाई मेरी जो होनी थी सारी हो चुकी है। डोर बंद रखा क्योंकि मौसम ख़राब है। ये देखो बेबी खेल रही है घर में, ये देखो। सारा हमारी ने मैंने जाल वगैरह सब हो चुकी है घर की, जाले निकल चुके हैं। खिड़की वगैरह सारी साफ़ हो गई है, डस्टिंग हो गई है, झाड़ू भी लग गया है, पोछा भी लग गया है, पूरी डीप क्लीनिंग हो चुकी है। कर्टन अभी आधे धुले हैं मैंने, आधे बाकी है तो वो शाम तक लगेंगे और अब मैं ये बेड की सेटिंग करूँगी। यही काम रह रहे हैं अब थोड़े छोटे मोटे और टाइम दिन के साढ़े ग्यारह बज गया है। साढ़े ग्यारह से ज़्यादा ही हो रहा है टाइम, ये देखिए। तो अब हम खाना खाएँगे पहले, दाल चावल बना लिया है मैंने, खाना खा के और उसके बाद फिर अब हम लगेंगे बाकी सेटिंग वाले काम में। मेरे सफाई करते करते ही आ गई बारिश, दो बज रही है दिन के और बारिश हो रही है उत्तराखंड में। और ये देखिए जो सूखे हुए थे सूख चुके हैं, वैसे मेरे सब सूख चुके हैं। टॉयज़ भी सूख चुका है, पिल्लो भी सूख चुका है। ये जो नहीं सूखे हैं वो इस तरीके से डस्टिंग का कपड़े वगैरह, किचन के कपड़े हैं ये, तो ये मैंने इस तरह डाल रखे हैं। पर्दे मेरे सूख चुके हैं, देखिए पर्दे सूख चुके हैं, बस इनमें ना ये लगाने बाकी रह रहे हैं। ये अभी हम लगाएंगे बैठ के। ये देखिए इन्हें भी धो दिया था मैंने क्योंकि ये काफ़ी गंदे हो गए थे। तो पर्दे मेरे सूख गए हैं, बस ये लगाकर और इन्हें हमें टांग देना है। ये कपड़े सूखे हुए कपड़े हैं जो धोए थे आज मैंने, तो कपड़े भी सूख गए हैं, यानी कि मेरा कोई नुकसान नहीं हुआ है आज। मेरा मेरा सारा काम हो गया है, सब मेरे कपड़े पर्दे वगैरह जो भी सूखने थे सूख चुके हैं। उसके बाद ये बारिश शुरू हुई है, दिन के दो बज रहे हैं और मेरा नहाना धोना सब हो चुका है, मैंने नहा लिया है। घर के काम साफ़ सफाई मेरे जब हो गई ख़त्म तो मैंने फटाफट से नहा लिया था। बस अब घर की सेटिंग हमारी रह रही है, बेड तो सेट हमने कर ही लिया है। बेड सेट तो मैंने कर दिया है, देखिए बेबी खेल रही है क्योंकि बाहर मौसम ख़राब है तो इसे अंदर ही रखा है हमने। बेड सेटिंग हो गई है, बस थोड़ा बहुत रह रहा है काम हमारा।
तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, अब मेरे कर्टन जो हैं वो तैयार हो गए हैं लगने के लिए। इनको हमने अच्छे से प्रेस भी कर दिया है। तो अब मैं इन्हें एक एक करके लगा दूँगी। कोई खिड़की मेरी छोटी है, कोई खिड़की बड़ी है, तो पर्दे भी उसी हिसाब से हैं छोटे बड़े, तो देख के और नाप के लगाने पड़ रहे हैं। तो फटाफट मैं पूरे घर में कर्टन लगा दूँगी अपने। और ये अलमारी है, इसके ऊपर एक दुपट्टा आप देख रहे हैं, ये भी इसके ऊपर मुझे बिछाना है ताकि धूल से और डस्ट से अलमारी ऊपर से गंदी ना हो। तो यही सब काम अब छोटा मोटा रह रहा है जो कि मैं फटाफट कर लेती हूँ।
अब मैं अलमारी को भी देखिए उस दुपट्टे से ही अच्छे से ढाँक दूँगी ताकि ये गंदी ना हो ऊपर से। उसके बाद ये कूलर भी मैं ढाँक दूँगी और ये चदरा भी मैंने आज धो ही लिया था क्योंकि इससे कूलर ढाकना था मुझे। कूलर ऐसा अच्छा नहीं लग रहा देखने में, इसे मैं ढाँक के रखती हूँ तो देखने में अच्छा लगता है। और इसके ऊपर एक्स्ट्रा कुछ कपड़े। यहाँ देखिए फ्रेंड्स, मैं मैं अब एक पीछे से अपने के काम कंप्लीट करते आ रही हूँ क्योंकि काम मेरे कम हो रहे हैं। यहाँ जब मैं आगे को आई तो यहाँ देखिए पूरा उसने बेबी ने अपने सारे खिलौने फैला दिए थे और अपने खिलौने फैला के वो खूब आराम से खेल रही थी। मैं कहा चलो जी ठीक कर लूँगी मैं, बाद में खेल लें दो।
देखिए फ्रेंड्स, घर सुबह खाली भी हुआ था, इस टाइम फिर भर भी गया। तीन बजते बजते फिर घर साफ़ सुथरा कर कर फिर जहाँ की चीज़ें वहीं लगा भी दी हमने। ये देखिए बेबी बेड पे खेल रही है, अलमारी भी ढक दी मैंने। इस तरह ना धूल नहीं चढ़ती है उस पर, नहीं तो धूल हो जाती है बहुत ज़्यादा। तो इस तरह इसीलिए ये दुपट्टा मैंने ना, वह ख़राब है, मेरे मेरे यूज का नहीं है, तो मैंने इसको धोकर और इससे मैं अलमारी इसीलिए ढांकी हूँ ताकि अलमारी मेरी ऊपर से गंदी ना हो, धूल ना चढ़े। कॉटन भी मैंने धुल दिए हैं, सूख गए, धुल के सुख सुखा के और इनको प्रेस कर कर लगाए हैं। देखिए कितने अच्छे चमक रहे हैं, साफ़ सुथरे। ये देखिए, तो ये काम आज हो गया, बहुत बड़ा काम हो गया आज हमारा। ये देखिए कर्टन जो है सारे लग चुके हैं, घर की टोटल सफाई हो गई है। बस ये मंदिर रह रहा है साफ़ करने को, तो ये मैं कल करूँगी। ये रह रहा है साफ़ करने को और ये मंदिर रह रहा है, मंदिर की। तो मेरी आज की वीडियो जो है वो यहीं तक की थी। आज सब साफ़ सफाई शुरू हो गई है, होली की तैयारियां शुरू हो गई है, जो कि साफ़ सफाई से मैंने शुरू की है होली की तैयारी। सबसे पहले साफ़ सफाई, उसके बाद फिर जो भी बनाना होगा वो सारी रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि होली में मेरे यहाँ क्या बनता है, क्या-क्या मैं बनाती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आपको मेरा ये ब्लॉग बहुत पसंद आएगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो आप लाइक करें और चैनल पे मेरे फर्स्ट टाइम आते हैं प्लीज़ मेरा फ्रेंड मेरा चैनल सब्सक्राइब करें आप लोग और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक जल्द से जल्द पहुँचे।